जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बुधवार के दिन किए जाने वाले बहुत ही अद्भुत उपाय आपको बताने जा रहे हैं, जिसको करने से आपके जीवन की सभी परेशानियाँ दूर होंगी। दोस्तों, अगर आपको धन से लेकर या अपने व्यापार से लेकर या संतान को लेकर परेशानियाँ चल रही हैं, आपकी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही है, कोई ना कोई अड़चन आ जाती है आपके काम में, तो आप इन उपायों को अवश्य करें। देखना आपके जीवन की सभी परेशानियाँ दूर होंगी, क्योंकि बुधवार का दिन गणपति गणेश जी का माना जाता है, जो प्रथम पूज्य कहलाते हैं। इनका पूजन करने से जीवन की हर बाधा दूर होती है और सभी प्रकार की मनोकामना पूरी होती है। गणेश जी को प्रसन्न करना भी बहुत ही सरल है। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं बुधवार के दिन किए जाने वाले उपाय। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को ही प्रेस कर दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्त, दोस्तों हम आपको देखिए बुधवार के दिन किए जाने वाले कई उपाय बता रहे हैं। आप अपनी मतलब इच्छा अनुसार इनमें से उपाय कर सकते हैं। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, अगर आपके घर में आर्थिक समस्या चल रही है, यानी आपको धन से लेकर किसी भी प्रकार की परेशानियां चल रही हैं, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, आपको बुधवार के दिन गौ माता की सेवा अवश्य करनी चाहिए और गाय को हरा चारा अपने हाथों से अवश्य खिलाना चाहिए। दूसरा है दोस्तों, यदि आपका बुध कमजोर है तो आपको हमेशा अपने पास हरे रंग का मतलब रुमाल या कोई भी वस्तु अवश्य रखनी चाहिए। अगला उपाय है दोस्तों, अगर बुधवार के दिन अगर आप किसी भी जरूरतमंद को मूंग की दाल का दान या हरे वस्त्रों का मतलब दान करते हैं, यानी हरी वस्तु का अगर आप बुधवार के दिन दान करते हैं तो उसका कई गुना फल आपको प्राप्त होता है, आपकी धन से संबंधित परेशानियां दूर होती हैं। दोस्तों, अगला जो उपाय है वो संतान प्राप्ति के लिए है। अगर आपको संतान से संबंधित परेशानियां चल रही हैं तो गणेश जी का पूजन अवश्य करना चाहिए। गणेश जी को आपको लाल सिंदूर अवश्य लगाना चाहिए और अपने मस्तक पर भी आपको अवश्य लगाना चाहिए। और गणेश जी की पूजा के बाद आपको गणेश चालीसा का पाठ अवश्य करना चाहिए, तभी पूजा संपूर्ण मानी जाती है। और गणेश जी के सामने आपको मतलब शुद्ध घी का दीपक जलाकर ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः यानी एक माला का जाप आपको अवश्य करना चाहिए।
गणेश जी को आपको भोग भी अवश्य लगाना चाहिए। आप फल का या मीठा का मतलब मिष्ठान का भोग लगा सकते हैं। आप लड्डू, बूंदी के लड्डू, बेसन के लड्डू या फिर मतलब फल में केले का भोग अवश्य लगाएँ। इनमें से आप किसी भी एक वस्तु का भोग अवश्य लगाएँ या मीठे पान का भोग लगा सकते हैं। कहने का अर्थ है दोस्तों, आपको गणेश जी को भोग अवश्य लगाना चाहिए और उस भोग को पति पत्नी को अवश्य ग्रहण करना चाहिए अगर आपकी कोई भी संतान नहीं है तो। तो ये उपाय अब आप अवश्य करें। अगला उपाय बहुत ही महत्वपूर्ण और विशेष उपाय है दोस्तों। इस उपाय को आप किसी भी बुधवार के दिन कर सकते हैं, लेकिन एक बार अवश्य करें अगर आपके जीवन में कोई भी परेशानी चल रही है, यानी संतान को, धन को, नौकरी को, व्यापार को, यानी सभी परेशानियों के लिए आप इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, बुधवार के दिन गणेश जी की पूजा करने के बाद आपको ये उपाय करना है। आपको किन्नरों को देखिए कुछ दान दक्षिणा अवश्य करनी है, यानी आपको उनको पैसों का दान करना है और उनसे कुछ पैसे आशीर्वाद के रूप में अवश्य लेने हैं और उन पैसों को आप अपनी पूजा स्थल पर यानी अपने मंदिर पर रखें, वहां पर धूप दीप अवश्य जलाएं। देखना कुछ ही दिनों के बाद मतलब उन पैसों को रखे रहने दें और नित्य प्रति आप उनको धूप दीप अवश्य दिखाएं। देखना आपके जीवन की जो भी परेशानी चल रही है वो बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी। तो इस उपाय को आप एक बार जरूर करके देखें। इसके अलावा भी दोस्तों, बुधवार के दिन गणेश जी की पूजा के साथ भगवान शंकर और माता पार्वती का पूजन अवश्य करना चाहिए, क्योंकि गणेश जी भगवान शंकर और माता पार्वती के प्रिय पुत्र कहलाते हैं, तो उनकी पूजा करने से गणेश जी बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होते हैं। दोस्तों, जब आप मतलब भगवान शंकर का पूजन कर रहे हैं तो उसी टाइम पर आपको एक मुट्ठी हरी मूंग लेनी है और अपने सीधे हाथ में रखकर अपनी परेशानी जो भी इच्छा है उसको बोलकर ओम नमः शिवाय कहते हुए आपको शिवलिंग पर अवश्य चढ़ा देना चाहिए। ऐसा करने से आपकी कैसी भी मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होती है। तो दोस्तों, ये हमने आपको बुधवार के दिन किए जाने वाले उपाय बताए हैं। इन उपायों को अवश्य करें, देखना आपको निश्चित ही लाभ मिलेगा। आपके ऊपर गणेश जी की कृपा अवश्य ही होगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।